तो guys welcome back to my channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ दो बेस और दो टॉप का कनेक्शन का, जिसमें हम दो एम्पलीफायर यूज़ करेंगे। एक है आहूजा कंपनी का और दूसरा है NX ऑडियो का। जो स्पीकर्स रहेंगे हमारे वो डायनाटेक के रहेंगे, जो बेस और जो दो टॉप है दोनों डायनाटेक के हैं। और एक CROSSOVER रहेगा जो कि स्टूडियो मास्टर का रहेगा और एक छोटा सा मिक्सर रहेगा जो कि आहूजा कंपनी का रहेगा। इस वीडियो में मैं कंप्लीट डिटेल बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से आप दो बेस और दो टॉप का कनेक्शन कर सकते हैं। चाहे आप कोई भी कंपनी का लीजिए, सेम मेथड अप्लाई होगा, बस CROSSOVER के कुछ सेटिंग्स रहते हैं जो अलग अलग कंपनी में, मतलब अलग ब्रांड के हिसाब से थोड़ा सा चेंजेस आ जाते हैं, बट लगभग सिमिलर रहता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू किया। सो गाइस सबसे पहले सबवूफर के लिए बात कर लेते हैं, क्योंकि बेस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कोई भी डीजे सेटअप में या फिर कोई भी live इवेंट में। तो जो हम बेस यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे सिंगल बेस यूज़ कर रहे हैं डायनाटेक कंपनी का, जो कि जिसका मॉडल है डेल वन वन एट। ये जो सबवूफर है ये इसका जो मॉडल है डेल वन वन एट है, ठीक है। ये हज़ार वाट का आपको आउटपुट देता है, जो पावर रहता है हज़ार वाट का इसमें आप, आपको आउटपुट डिलीवरी मिलती है। जिसका इसका जो नॉमिनल इम्पिडेंस है स्पीकर का एट ओम्स रहेगा। ये अठारह इंच का स्पीकर रहेगा। इसमें इसमें जो वॉइस कॉल रहेगी चार इंच की लगे रहेगी। जो मैग्नेट रहेगा फेराइट मैग्नेट इसके अंदर रहता है, नियोडिमियम मैग्नेट नहीं रहता क्योंकि वो काफ़ी कॉस्टली भी पड़ जाता है। फिलहाल इसमें वो नहीं दिया हुआ है, ठीक है। आप इसका इंटरनल स्ट्रक्चर भी यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें आपको एक स्पीकर मिल जाता है और वेंटिलेशन के लिए आपको यहाँ पे एयर पास के लिए यहाँ पे एक जगह मिल जाती है, ठीक है। ये आपका हमारा बेस हो जाएगा। ऐसे हमको दो दो पीस लगेगा आपको सेटअप तैयार करने के लिए, दो स्पीकर मतलब सबवूफर डेल वन वन एट के लगेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका हज़ार वाट प्लस हज़ार वाट दो हज़ार वाट हो जाता है। हेडरूम भी अगर आप क्रिएट करेंगे तो दो तीन सौ वाट अबव वाले एम्पलीफायर लगेंगे। मतलब ये टोटल आपका दो स्पीकर हो रहा है, तो दो स्पीकर के हिसाब से आपको दो हज़ार वाट समथिंग ज़रूरत रहेगा, कम से कम दो हज़ार वाट के एम्पलीफायर का ज़रूरत पड़ेगा। तो मैं सजेस्ट करता हूँ समथिंग पच्चीस सौ वाट आपका वो एम्पलीफायर रहना चाहिए, ठीक है। और उसमें जो वाटेज रहना चाहिए पावर आउटपुट डिलीवरी एट ओम्स में, याद रखिए ये एट ओम्स का स्पीकर है, तो आप एट ओम्स के आपको आ, मतलब उसमें वाटेज जो रहता है एट ओम्स में आपको हज़ार वाट से ज़्यादा का चाहिए रहता है पर चैनल। तो चलिए दोस्तों ये आपका सबवूफर का बात हो गया। अब सबवूफर के बाद हम जो सबवूफर को चलाने के लिए, जो सबवूफर को ड्राइव करेगा उसका जो एम्पलीफायर है उसके बारे में बात कर लेते हैं। सो गाइस बेस को चलाने के लिए जो एम्पलीफायर मैं सजेस्ट करना चाहूँगा वो आहूजा कंपनी का एल एक्स सिक्स थाउजेंड है, जो कि डुअल चैनल एम्पलीफायर है। ये उसका आप पिक्चर देख सकते हैं यहाँ पे। इसमें आपको फ्रंट में बस दो वॉल्यूम कंट्रोल्स मिलेगा और ऑन ऑफ स्विच मिलेगा। प्रोटेक्शन के लिए एलईडी दिए रहेगा और इंडिकेशन के लिए भी दिए रहेगा। और यहाँ पे आपको आपको जो एलईडी इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको सिग्नल बताएगा कि कितना सिग्नल आपका मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपका फ्रंट पैनल हो गया इसका, इस एम्पलीफायर का। ये जो एम्पलीफायर है इसको मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये एट ओम्स में तेरह सौ वाट का आउटपुट डिलीवरी करता है। मतलब अगर आप इसमें एट ओम्स का स्पीकर जोड़ेंगे तो ये उसको सहन कर सकता है, तीन सौ वाट एक्स्ट्रा ही अब आपको दे रहा है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा कि ये पर चैनल में मतलब टू ओम्स, फोर ओम्स और एट ओम्स, ये तीन चीज़ अलग अलग रहता है। इम्पीडेंस के हिसाब से जो आउटपुट रहता है हर एम्पलीफायर अलग अलग डिलीवर करता है। ये एम्पलीफायर आपका फोर ओम्स में दो हज़ार वाट का आउटपुट डिलीवर करता है पर चैनल। एक चैनल का बात कर रहा हूँ, एक चैनल में अगर आप फोर ओम्स के स्पीकर जोड़ेंगे, मतलब लगाएंगे, तो वो 2000 वाट तक का हैंडल कर सकता है। 2000 वाट से ऊपर के अगर आप स्पीकर लगाएंगे तो एम्पलीफायर पे लोड पड़ेगा। उसी तरीके से इसमें एक चैनल पे आपका 1300 वाट तक का ये आउटपुट दे सकता है। हमारा जो स्पीकर है वो 1000 वाट का है, तो ये इसको आराम से चला सकता है, ठीक है। बाकी मैं इम्पीडेंस मैचिंग करके भी काफ़ी चीज़ किया जा सकता है, फोर ओम्स को एट ओम्स में कन्वर्ट करके या फिर एट ओम्स को फोर ओम्स में कन्वर्ट करके, वो सब चीज़ अलग बात है। अभी मैं एकदम सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये एम्पलीफायर आपके जो एम्पलीफायर जो अभी जो स्पीकर बताया उसके लिए परफेक्ट है, ठीक है। तो ये आपका फ्रंट पैनल हो गया। अब मैं इसका बैक पैनल पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद कनेक्शन बताऊँगा बेस के साथ किस तरीके से करना है। सो गाइस, ये इसका बैक पैनल है। बैक पैनल के ऊपर मैंने अच्छे से वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। मैं बेसिक जो भी चीज़ अभी यहाँ पे ज़रूरत है वो बता देता हूँ। इसको थोड़ा जूम करते हैं तो अभी आपको मेरे ख्याल से सब चीज़ क्लियर दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे ऊपर में आपको एक्सएलआर और टीएसआर जेक सॉकेट मिल जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इनपुट्स, इनपुट्स में आपको दोनों चैनल के लिए अलग-अलग आपको इनपुट मिल जाते हैं। चैनल ए के लिए अलग दिया हुआ है और चैनल बी के लिए अलग दिया हुआ है। अब इसमें क्या है, इसमें आप दोनों में से किसी भी एक में आप इंसर्ट कर सकते हैं, चाहे आप एक्सएलआर पिन में कीजिए, सॉकेट में कीजिए, या फिर टीएसआर जेक सॉकेट में कीजिए। मतलब इनपुट का मतलब आपको इसमें सिग्नल देना होगा जो कि आपका मिक्सर या फिर crossover से आएगा। वही चीज़ आपका चैनल बी में भी करना रहेगा। बीच में इनपुट सेलेक्टर स्विच दिया हुआ है कि आपको किस टाइप से आपका एम्पलीफायर को ऑपरेट करना है। ब्रिज में आपका दोनों चैनल आपस में जुड़ जाता है और सिर्फ चैनल ए से इनपुट डलेगा और चैनल ए से ही आउटपुट होगा, मतलब टोटल लोड चैनल ए में आ जाता है। और स्टीरियो और मोनो मोड्स एक तरीके से सिमिलर रहता है। स्टीरियो मोड मतलब इंडिविजुअली काम करेगा, दोनों में किसी के कुछ भी आ, वो नहीं रहेगा, इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मोनो मोड का मतलब क्या रहता है, सिंगल, सिंगल मतलब एक ही चैनल से आपका दोनों आउटपुट मतलब सेपरेटली काम करेगा, ठीक है। तो ये चैनल ए और चैनल बी का आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। इसमें आपको इनपुट करना है तो एक्सएलआर पिन आप यूज़ कीजिए, मेरा सजेशन है, बाकी आपके हिसाब से, ठीक है। लिमिटर को ऑन रखिए, अगर आप चाहते हैं, अगर मतलब कुछ ज़्यादा लोड ना पड़े तो आप लिमिटर को ऑन रखिए। सेंसिटिविटी को यहाँ पे आप ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन फाइव में रखिए, ठीक है।
और इसमें आप ग्राउंड ऑफ अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसमें लो पास फिल्टर मिल जाता है और इसको आप बीच में रखिए क्योंकि हम इसमें क्रॉस पर कनेक्ट करना चाह रहे हैं। सॉरी बीच में नहीं, आप इसको ऑफ रखिए, ठीक है, दोनों को ऑफ रखिए क्योंकि अभी हम इसमें क्रॉस पर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद नीचे में देखेंगे, नीचे में आपको आउटपुट सेक्शन मिल जाता है। आउटपुट सेक्शन का मतलब यहाँ पे आपका स्पीकर कनेक्ट होगा। स्पीकर आप दो तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं, आप वायर के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, बाइंडिंग पोस्ट टर्मिनल ऊपर में ये जो दिख रहा है ना, ये बाइंडिंग पोस्ट टर्मिनल्स है, इसमें स्क्रू दिए रहते हैं, स्क्रू को आप खोलेंगे और उसमें वायर इंसर्ट करेंगे और फिर टाइट करेंगे। इस तरीके से इसमें कनेक्शन होता है। और नीचे में स्पीकॉन कनेक्शन रहता है। स्पीकॉन कनेक्शन का मतलब कि यहाँ पे आपको स्पीकॉन कनेक्ट करना रहता है। स्पीकॉन कनेक्ट करने का तरीका यहाँ पे लिखे रहता है, जैसे कि आप स्टीरियो और मोनो मोड में अगर चलाते हैं, जो कि अभी हम चलाएंगे, तो इसमें वन प्लस वन माइनस के हिसाब से आपको कनेक्ट करना रहता है। स्पीकॉन में चार से पाँच या छः पिन रहता है, मैं चार पिन वाले के हिसाब से बता रहा हूँ। One plus one minus, two plus two minus, चार पिन दिए रहेगा। अगर आप इसमें स्टीरियो और मोनो मोड में चला रहे हैं तो वन प्लस वन माइनस में आपको प्लस और माइनस के हिसाब से इसको कनेक्ट करना रहेगा और उसी तरीके से आपको स्पीकर में भी कनेक्ट करना रहेगा। तो ये बैक पैनल के बारे में था, मैंने ये चीज़ आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम टोटल कनेक्शन देखते हैं किस तरीके से होगा। सो गाइस, अब हम इसमें कनेक्शन करेंगे बेस का, टोटल बेस का जो सेटअप रहेगा, जिसमें हम CROSSOVER भी कनेक्ट करेंगे। CROSSOVER जो है ऊपर हम स्टूडियो मास्टर का ले रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे दो चैनल का ये CROSSOVER रहता है। ऊपर मैं सबसे पहले मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ CROSSOVER के बारे में थोड़ा सा, ताकि आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन ना हो। तो CROSSOVER आप देखेंगे यहाँ पे दो चैनल का है और इसमें दोनों इनपुट आपको अलग अलग यहाँ पे मिल जाता है, मतलब एक चैनल में एक इनपुट डलेगा और दूसरा चैनल में दूसरा इनपुट डलेगा, ठीक है। और इसमें दो चैनल है, मतलब दो आउटपुट तीनों चीज़ के लिए निकलेगा, लो, मिड और हाई, ये तीन फ्रीक्वेंसी रहती है, तीन फ्रीक्वेंसी के लिए रहता है इसमें, ठीक है, मतलब थ्री वे कनेक्शन रहता है इसमें। बट अभी फ़िलहाल हम इसमें हाई यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो हम इसमें लो और मिड दो चीज़ यूज़ करेंगे। तो कनेक्शन कुछ इस प्रकार से रहेगा। सबसे पहले आपको क्या करना रहेगा, जो CROSSOVER का लो है, दोनों जो चैनल है, एक चैनल वन और चैनल टू जो रहेगा आपका, इसमें से दोनों में जो लो वाला जो सेक्शन है, लो वाला जो एक्सएलआर पिन है, वहाँ से आपको लीड कनेक्ट करके आपको जो एम्पलीफायर का चैनल ए और चैनल बी में है, अपने अकॉर्डिंग इसमें कनेक्ट कर लेना है। मैं सजेस्ट करूँगा कि चैनल ए या फिर चैनल वन के हिसाब से डायरेक्ट चैनल वन में डालिए या फिर चैनल ए में डालिए, या फिर मतलब वन वन में जाए और टू टू में जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। उस हिसाब से आपको कनेक्ट करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको कनेक्ट करके शो कर रहा हूँ। डायरेक्ट आपको यहाँ से यहाँ पे करना है और चैनल टू में भी डायरेक्ट वहाँ से चैनल एम्पलीफायर के चैनल बी में या फिर चैनल टू में कनेक्ट करना है। ये आपका इनपुट का काम हो गया। अब बस आपको आउटपुट कनेक्ट करना रहेगा। जो आपके बेस इन बेस के जो बैक पैनल है नीचे में आप देख सकते हैं, ये इसका बेस का पीछे वाला हिस्सा है। तो यहाँ पे आपको स्पीकॉन वन प्लस वन माइनस जो रहेगा उसमें कनेक्ट करके दोनों तरफ जो रहेगा आपका स्पीकॉन, यही इसी कनेक्शन में रहेगा। एक आपको एम्पलीफायर में कनेक्ट करना है और दूसरा जो वायर रहेगा आपका, मतलब जो स्पीकॉन रहेगा वो आपको स्पीकर में कनेक्ट करना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये चैनल बी से चैनल सेकंड मतलब आपका सबवूफर में जाएगा और चैनल ए से फर्स्ट जो आपका सबवूफर रहेगा उसमें कनेक्ट होगा। बस इतना सा है आपका काम इसमें सबवूफर कनेक्ट करने का, ठीक है। अभी ये स्टूडियो मोड में हम इसको ऑपरेट कर रहे हैं एम्पलीफायर को, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका हो गया बेस का कनेक्शन। सो गाइस, अब जो टॉप यूज़ करने जा रहे हैं वो भी डायनाटेक कंपनी का है। डायनाटेक कंपनी का जो ये टॉप है, इसका मॉडल जो है डेल 215 है, जो कि फुल रेंज स्पीकर है। इसमें आपको दो स्पीकर मिल जाता है और एक मतलब दो एल एफ ड्राइवर मिल जाता है और एक एच एफ ड्राइवर मिल जाता है। तो जो एल एफ ड्राइवर है वो पंद्रह इंच का रहता है, जिसमें आपका तीन इंच का वॉइस कॉइल डले रहता है। और जो एच एफ ड्राइवर है वो आपका जिसमें जो वॉइस कॉइल है टू पॉइंट फाइव इंच का रहता है और तीनों की क्वालिटी अच्छी रहती है। ये जो आपका स्पीकर रहता है सात सौ वाट का आउटपुट देता है। इसका नॉमिनल इम्पिडेंस जो रहेगा वो आपका फोर ओम्स का ये टोटल बॉक्स रहता है, ठीक है। तो इसका इंटरनल स्ट्रक्चर आप सामने देख सकते हैं, इस तरीके से दिखता है इसके अंदर के स्पीकर्स और जो ट्यूटर लगे रहते हैं, ठीक है। और काफ़ी अच्छा साउंड देता है, क्लैरिटी काफ़ी अच्छी रहती है, ठीक है। तो ये 700 वाट का है, ऐसे ही हमको दो स्पीकर लगेंगे तो टोटल आपको 1400 वाट का टोटल आपका ये टॉप का वाटेज बनता है, जो पावर बनता है। तो 1400 वाट का आपका ये टोटल पावर बन रहा है, तो मतलब कम से कम आपका जो एम्पलीफायर रहना चाहिए 2000 वाट के अप्रॉक्स, या फिर पंद्रह सोलह सत्रह सौ वाट के, मैं सीधा सीधा मानूँ 2000 वाट के अप्रॉक्स आपका एम्पलीफायर रहना चाहिए दोनों स्पीकर को ड्राइव करने के लिए, ठीक है दोस्तों। सो गाइस, अब जो टॉप है उनके लिए आपको जो बेस्ट एम्पलीफायर मेरे हिसाब से जो सूटेबल लगा है वो NX Audio कंपनी का DJ eight zero one है, जिसका मॉडल DJ eight zero one है, ठीक है। ये जो है मतलब डीजे सीरीज़ का आपका एम्पलीफायर रहता है, ये आपका फोर ओम्स में 800 वाट प्रोवाइड करता है और एट ओम्स में 500 वाट प्रोवाइड करता है। तो जो हमारा स्पीकर है वो फोर ओम्स में 700 वाट का पावर रिक्वायरमेंट माँगता है, तो उसके हिसाब से आपका ये एम्पलीफायर सूटेबल रहेगा, क्योंकि ये 100 वाट अभी भी ज़्यादा ही प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो उस हिसाब से ये एम्पलीफायर बेस्ट रहेगा। तो चलिए इसका कनेक्शन देख लेते हैं, आ रहा हूँ। सो गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो दो टॉप है उनका बैक पैनल यहाँ पे रखा हुआ है, उसका पिक्चर है, ठीक है। तो CROSSOVER में सबसे पहले आपने यहाँ पे जैसे बेस में दिया था वैसे इसमें भी रहेगा। उसमें लो से हमने दिया था, इसमें मिड से हम लेंगे। आपका जो चैनल वन का मिड वाला जो सेक्शन है वहाँ से आपका इनपुट इसके चैनल वन या फिर चैनल ए में जाएगा, जो कि आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं। उसी तरीके से चैनल टू से मतलब CROSSOVER के चैनल टू से चैनल बी में आपका कनेक्शन जाएगा, जो कि एक्सएलआर केबल के थ्रू जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से आपका इनपुट सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। इसको भी आप स्टूडियो मोड में रखेंगे और उसके बाद जो आपका आउटपुट रहेगा वो आपका आउटपुट स्पीकॉन के थ्रू निकलेगा। स्पीकॉन से जो one plus one minus same इसमें भी वही रहेगा। आप यहाँ वायर से भी निकाल सकते हो और स्पीकॉन से भी निकाल सकते हो। मैं सजेस्ट करता हूँ कि स्पीकॉन से निकालिए, तो स्पीकर का आप यहाँ से निकाल के आप सीधा आपके स्पीकर में दोनों इंडिविजुअली देंगे। जैसे आपका लेफ़्ट साइड वाला अगर मान लीजिए वन स्पीकर वन मानते हैं तो चैनल वन के साथ इसको कनेक्ट कर दीजिए, और अगर राइट साइड वाला चैनल टू मानते हैं तो चैनल टू का जो आउटपुट रहेगा उसके साथ कनेक्ट होगा। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हैं, ठीक है। स्पीकॉन का जो कनेक्शन डायग्राम है छोटा सा मैं यहाँ पे आपको शो कर देता हूँ। इस लास्ट में एक बार फिर से टोटल रिवाइज़ कर देता हूँ किस तरीके से कनेक्शन रहेगा। कंप्लीट सेटअप एक बार फिर से बता देता हूँ। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप जो मिक्सर, छोटा सा मिक्सर रहेगा हमारा, ठीक है, जिसमें आप जिसमें आपका मल्टीमीडिया दिया रहेगा, या फिर आप जो भी माइक वगैरह कनेक्ट करना चाहिए इस मिक्सर में कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा मिक्सर कनेक्ट करना चाहिए। ये छोटा मिक्सर है आहूजा का, ठीक है। इस मिक्सर से आपको आउटपुट, दो आउटपुट मिलता है इसमें से, ठीक है। दोनों आउटपुट को आपको CROSSOVER के इनपुट में डालना रहेगा कुछ इस तरीके से, जिस तरीके से यहाँ पे है चैनल वन में, मतलब जो आपका मिक्सर है उसमें लेफ़्ट राइट के हिसाब से रहता है, या फिर चैनल वन एंड टू के हिसाब से भी रहता है। तो लेफ़्ट राइट अपने अकॉर्डिंग से वन और टू में डाल दीजिए। यहाँ पे हम लेफ़्ट वाला चैनल वन में डाल रहे हैं, राइट वाला चैनल टू में डाल रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से आपका ये इनपुट आपका जो रहेगा CROSSOVER का मिल जाता है। मतलब मिक्सर का जो आउटपुट रहेगा वो आपका CROSSOVER के लिए इनपुट रहेगा। इस तरीके से आपका जो सिग्नल रहेगा, मान लीजिए आपने अपने मोबाइल से म्यूज़िक बजाना है तो म्यूज़िक आपने इस मिक्सर में दिया, इस मिक्सर से जो आउटपुट रहेगा वो आपका CROSSOVER में इनपुट होगा कुछ इस तरीके से, जैसे वायर, मतलब आप जो भी एक्सएलआर केबल या फिर T S R to X L R cable जो रहता है, है ना, वो कनेक्टर से आप यहाँ पे या फिर माइक जो लीड रहता है, माइक लीड से आप डायरेक्ट यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से कनेक्ट होने के बाद इसमें इनपुट मिल गया। अब इसका जो CROSSOVER से आउटपुट जो निकलेगा वो आपका जो दोनों एम्पलीफायर है उसमें जाएगा। तो सबसे पहले मिड का कर लेते हैं, ठीक है। मिड में जो रहेगा आपका आ, किस तरीके से कनेक्शन रहेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे आपका ये इस तरीके से जो सेकंड फर्स्ट चैनल है, फर्स्ट चैनल का जो आउटपुट रहेगा मिड के लिए वो आपका चैनल फर्स्ट एम्पलीफायर के चैनल फर्स्ट में कनेक्ट होगा इनपुट में, और उसी तरीके से सेकंड चैनल का सेकंड चैनल में कनेक्ट होगा। और जो आउटपुट रहेगा चैनल वन और चैनल टू का अपने अकॉर्डिंग जो भी स्पीकर में आप देना चाहें दे सकते हैं। मैं कुछ इस तरीके से इसको बांट दिया हूँ। ये आपका स्पीकर से डायरेक्ट आपका जो लीड रहेगा इस स्पीकर में कनेक्ट रहेगा और जो सेकंड चैनल का सेकंड स्पीकर में कनेक्ट रहेगा। उसके बाद जो बेस के लिए कनेक्शन रहेगा कुछ इस तरीके से रहेगा। इसका जो लो है आ, मतलब CROSSOVER का लो जो रहेगा फर्स्ट चैनल का आपका एम्पलीफायर के फर्स्ट चैनल में इनपुट होगा। उसी तरीके से जो सेकंड चैनल है CROSSOVER का उसका जो लो रहेगा, वो जो लो आउटपुट रहेगा वो आपका सेकंड चैनल एम्पलीफायर का सेकंड चैनल के इनपुट में कनेक्ट होगा कुछ इस तरीके से। और उसके बाद जो आउटपुट रहेगा दोनों स्पीकर से कनेक्ट करेंगे कुछ इस तरीके से अपने अकॉर्डिंग जो भी है channel one and channel two के हिसाब से आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपका पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है। बाकी जो वॉल्यूम और ये सेटिंग्स है वो तो आप जानते ही होंगे किस तरीके से वॉल्यूम सेट करना रहता है। बाकी अगर आपको नहीं पता तो मैंने कुछ लाइव वीडियोस बनाई हैं जहाँ पे मैंने कंप्लीट सेटअप बताया है कि जो नॉब्स रहते हैं किस चीज़ के लिए क्या यूज़ किया जाता है, उस वीडियो को भी देख सकते हैं। सो गाइस आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करना और शेयर करना। Thanks for watching.